हलो फ्रेंड्स मैं कुशाल सुनी फिर से एक बार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल पे जहां आप सिखते हैं फोटो एडिटिंग एवं प्रोसेसिंग से रिलेटेड बहुत सारी अलग-अलग टिप्स एंड ट्रिक्स तो जैसा कि आपको पूरा दिखा रहा हूँ पेंसिल स्केच पे मैंने फोटो को कनवर्ट किया यह आपका पेंसिल स्केच है और यह ओरिजिनल फोटो था इसका यह वाला तो हम किसी भी फोटोग्राफ को पेंसिल पे कैसे कनवर्ट करें आज हम completely उस पे बात करने वाले हैं तो आप मास्किंग यह दो चीजें आपको आनी चाहिए अगर इतना आप करने में सक्षम है तो आप भी आसानी से जैसा मैं अभी बताने वाला हूँ वो प्रोसीजर फॉलो करके किसी भी फोटोग्राफ को पेंसिल आर्ट में कनवर्ट कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पे अब्रकुल ध्यान से देखेगा फोटो उपन करने के बाद जो सबसे इंपोर्टेंट है आपको आना है यहां पे चैनल्स पे चैनल्स पे आपको मिलेगा आर जी बी और मैं बार बार आपको बताता हूँ यही आर जी बी शैडो मिट्टोन और हाइलाइट है तो सबसे ज़ जैसी मैंने ब्लू पे क्लिक किया देखिए पूरी फोटो पे डिटेल है जबकि रेड में वो डिटेल गायब था ब्लू पे सबसे ज़्यादा है तो ब्लू पे लेने के बाद आपको जैसी आपने ब्लू पे क्लिक किया अब आपको जाना है इमेज मोड पे आपको इमेज म वापस जाईए mode में और इस बार mode कर दीजे again RGB देखे ये बन गया आने भी तो हमने इतना procedure इसलिए फॉलो किया because हमको जो है detailed area चाहिए था photo का इसलिए channel पे blue लेके उसको gray scale पे convert किया then वापस RGB पे हमने convert किया अब आपको करना क्या है अब आप आजाएए layers पे और अभी layers में केवल background layers दिख रही है आपको मैं थोड़ा layers इधर लेके आजाओं तो अच्छे से समझ में आएगा layer पे अभी देखे सिर्फ background layer है तो background layer में आपको करना क्या है आपको दो बार duplicate करना है राइट क्लिक कीजे duplicate फिर राइट क्लिक कीजे duplicate दो बार आपने duplicate क्या यही काम आप control J के मदद से भी कर सकते हैं अब जो subset top वाली layer है अभी इसको आपको करना है select पे जाके आपको इसको करना है control I तो control I से यह हो जाएगा invert पूरा का पूरा photo invert में convert हो जाएगा अब जैसे आपने invert किया आपको यहाँ जो blending mode normal दिख रहा है इस normal blending mode को आपको convert करना है color dodge पे जैसी आप color dodge पे click करेंगे तो आपको लगभग पूरा का पूरा photo जो है plane दिखने लगेगा थोड़े बहुत आपको black spot दिखेंगे तो जैसी आपने convert किया color dodge में उसके बाद पहला काम आपको जाना है filter यह मैं गया filter और filter पे आना है blur पे और blur के अंदर है Gaussian blur यह Gaussian blur लगभग आपके Photoshop के लगभग लगभग सारे versions पे एब लेवल है तो आप उसके किजे और Gaussian blur पे अभी देखिए जब धीरे धीरे मैं Gaussian blur बढ़ाऊंगा तो इसमें बहुत सारे जो है lines वो बहार आएगी तो इसका radius आपको 5 से लेखे 8 के बीच में रखना है मैंने 5 देखा थोड़ा कम लगा मैंने इसको कर दिया इस बार 7 7 यह थोड़ा ठीक है 7 देने का ल दिख रही है दो लेयर जो background लेयर के उपर दो लेयर है यह दोनों लेयर को आपस में आप control दबा के click करें और layer पे जाके इसमें option है merge layer merge कर दीजे जब यह merge हो जाए merge होने के बाद अब इसको आपको करना है duplicate तो जैसी आपने यहां से इसको duplicate किया duplicate करने के बाद आपको इसमें blending mode में जाना है ध्यान दीजे duplicate जैसी किया उसके बाद जाना है blending mode blending mode इस बार आपको करना है इसका linear burn देखिए linear burn किया उसके बाद फिर इसी के उपर right click करके आप duplicate option पे फिर जाएए ok कीजिए देखिए और एक बार duplicate हुआ फिर again right click कीजिए और duplicate option पे जाएए duplicate layers फिर यह ok पुछेगा जैसी ok करेंगे तो यह और duplicate हुआ देखिए हमने अलगभग तीन बार duplicate किया तो आपके सामने कुछ इस तरीके का यह photograph दिख रहा है और अभी भी अगर आपको थोड़ा feel चाहिए इसमें तो एक बार और right click करके आप आजाएए यहाँ से duplicate layer और duplicate पे इस बार आप देखिए कि हाँ थोड़ा आप detail तो चार बार आ करना है clear है इसके बाद आपको यहाँ पे जो नीचे background layer है इस background layer को duplicate करना है जैसी आप duplicate करेंगे यह background layer आएगी जस्ट इसके जस्ट उपर इसे आप पकड़के सबसे top layer पे आप छोड़ दीजिए इस तरीके से यह पूरा मैंने सबसे top पे छोड़ दिया जब सबसे top पे आज जाएगा सबसे टॉप पे आने के बाद आपको करना क्या है सबसे टॉप पे आने के बाद अब यहां आपको जाना है filter पे और filter पे यहां पे एक option मिलेगा इस्टेलाईज इसके अंदर है find ages करके एक command यहां जैसे आप find ages पे click करेंगे यह इस तरीके का कुछ दिखेगा और इसका blending mode आपको करना है multiply जैसे आप multiply करेंगे तो आपको दिखेगा यह इस तरीके का multiply करने के बाद देखे जहां पे आपको shadow का area को ज़्यादा खराब दिख रहा होगा जैसे यहां पे यह आया होगा है तो आप इसको masking के through यहां से आप add layer mask कर लिजे और brush ले लिजे brush लेने के बाद आप brush का size बढ़ाईए जैसे brush का size बढ़ता है यहां से opacity थोड़ी कम रखिए और sprayer on रखिए धीरे धीरे यह आप हटाने की कोशिस कीजिए देखे यह हमने हटाया जो बहुत ज़्यादा black spot दिख रहा था जहां जहां आपको थोड़ा black दिखता है ज़्यादा ही जो अच्छा नहीं लगता वो आप सकते हैं अब यह लगभग ठीक है तो देखे यह आपने अभी इतना किया अब आपको करना क्या है अब है सबसे important जब इतना आप कर लें उसके बाद again आप जाएए अपने इस background layer प यहां से आप इसको सबसे उपर की और लेके जाएए सबसे उपर कैसे जाएगा यह control के साथ आप shift दबाएए और सबसे उपर जो bracket होता है bracket close जो आपको enter के उपर होता है तो bracket close यह button मैं आपको दिखा भी रहूँ यह दबाना है तो सबसे उपर आजाएगी अब फिर से filter पे आना है आपको और filter gallery पे जाना है filter gallery में आपको मिलेगा ये artistic में artistic क्लिक करने के बाद आपको आना है cut out में और cut out पे click करने के बाद यहाँ पे देखे मैंने already set करके रखा है same ऐसा ही input देना है आपको number of level में 5 age में आपको देना है 5 और ये fidelity करके option है इसमें 3 देना है ये तीनों क same जैसा मैंने बताया है वैसा देखे okay कीजिए जैसी okay हो गया आपका ये इस तरीके का image आएगा अब इसको आपको blending mode के through करना है linear burn और linear burn करने के बाद इसमें आपको opacity या fill ये लगभग कर देना है आपको 20% के आसपास बस जादा नहीं ये 20% तो इससे थोड़ा pencil का एक और effect add हो जाएगा clear है अब आपको last आपको आना ये जितने भी white color के उपर दिख रहे है न options इसमें सबसे पहले आप click कीजे यहाँ और आईए filter पे filter पे आप जाए filter gallery और filter gallery में आपको यहाँ पे मिलेगा sketch का option इस sketch के option पर जाके थोड़ा सा आप आगे जाएंगे तो आपको देख photocopy नाम का option इस photocopy वाले option को click कीजे जैसी photocopy वाले option को आप click करेंगे तो यहाँ detail पे 2 और darkness में 20 देना है then ok करना है जैसी आपने ok किया देखे इसमें बार एक बहुत खुबसरत ये डाने आजाएंगे pencil के और अब आपको फिर से जाना है filter पे filter gallery और यहाँ जो यह बारिक जाने दिख रहे थे इसके उपर आदा है आपको brush stroke option पे और brush stroke में आपको angle stroke से second number का command है यहाँ click करना है जैसे आप click करेंगे तो देखे इसमें मैंने direction जो है balance 100% दिया है आप stroke length आप चाहें तो थोड़ा बढ़ा सकते हैं 50% करना हो 50 कर सकते हैं but 50 ज्यादा हो जागा तो कोश इसको 25 रखने की then आप sharpness को थोड़ा कम रखना चाहें तो इलगभग 7 के आसपास sharpness रखें ज्यादा sharp ना रखें और direction balance जो यह आया है आप चाहो तो इसको भी थोड़ा कम कर सकते हैं यह 80 के आसपास रखें बस जैसे ही आपने यह दिया इतना input देने के बाद OK कीजिए जै इतने भी यहाँ पे जो यह जहाँ इसके नीचे जो भी लेयर है जो white के उपर दिख रहा है यह क्लिक कीजिए और यहाँ पे आईए यहाँ एक option दिया है अल्टर कंट्रोल F यह क्लिक कर दिजिए जैसे ही आप यह क्लिक करेंगे यह इसपे के smoothness आगया फिर second पे आप क्लिक कीजिए और फिर से आप करिए filter के अंदर अल्टरोल कंट्रोल F देखिए यह आपका लगभग लगभग pencil का sketch अभी तयार हो गया है फिर last आपका बचा है जो यह तीसरे नंबर का इस पे भी आप जो है यहां से filter gallery में अल्टर कंट्रोल F क्लिक कर दिजें तो इस सारे options आपके सेम काम करने लगए यह देखिए यह आगया बढ़िया और अब आपको जो सबसे उपर यह था इस सबसे उपर वाले option पे भी एक बार क्लिक करके control अल्टर F क्लिक करना है clear अब यह बहुत बढ़िया हो गया अब आप last आपको option क्या करना है आप background की उपर जित्ती भी layer आई थी आपको यह पूरी layer जो है एक duplicate करने आप पहले background layer को control J दबाके और इस background layer से लेके उपर तक की जितनी भी layer है सबको आप इस तरीके से select करके layer पे जाईए और merge layer कर दीजे या control E दबाके भी कर सकते हैं देखे यह आपके पास आगया और अब आपको आना है इस background layer को control J करके फिर से duplicate करना है और सबसे उपर आ जाना है सबसे उपर इस तरह से रखना है सबसे उपर आने के बाद आपको यहां blending mode में आपको जाना है blending mode में यह दिया आप देखें तो blending mode में आपको color burn option मिलेगा इस color burn में आ जाईए color burn में आने के बाद आप feel पूरा zero करके धीरे धीरे feel को बढ़ाईए जब आपको satisfaction मिले उतना देखें मुझे काफी अच्छा एक pencil का stroke मिल रहा है और पहले यह थोड़ा कम था उतना उभर के नहीं आ रहा था अभी इसमें details आ गई अब यह सारा चीज आप जो है all flatten कर लिजे layer पे जाके flatten image कर लिजे तो यह पूरी flatten हो गई अब flatten होने के बाद आपको करना क्या है flatten होने के बाद आपको आना है वापस filter पे और filter पे यहाँ पे दिया है noise के अंदर दिया है dust and scratches dust and scratches पे आपको करना क्या है यह one यहाँ पे लिखा और यहाँ पे आपको करना है 128 जैसे 128 करेंगे फिर इसको हलका सा two पे convert करें तो 2 और 128 जैसे आप दोगे तो देखे पहले ऐसा था मैं थोड़ा बड़ा करके दिखाता हूं आपको पहले आपका फोटो इस तरीके साथ जो बहुत ज़्यादा शार्प लग रहा था जैसे मैंने यहाँ पर रेडियस 2 और त्रेसोल्ड 128 किया अभी आप देखे बिल्कुल स्मूथ हो गया है बहुत जो ज़्यादा शार्प दिख रहा था वह एकदम स्मूथ हो गया बस इतना आपको करना है और यह आपका पेंसिल स्केच लगभग तयार है फिर अगर आपको लगता है कि इसमें और कुछ काम किया जा सकता है तो आप एक इसमें ये कर सकते हैं कि इसे डूब्लिकेट करके आप मल्टिप्लाई कर सकते हैं और मल्टिप्लाई करने के बाद आप यहां मास्किंग लगा सकते हैं अल्ट के साथ masking किया और masking में जो area आपको लगता है कि enhance करना चाहिए उस area पे आप धीरे धीरे इस तरीके से brush चला के उसे enhance कर सकते हैं आपण pencil sketch बनाते समय आपने देखा होगा कि brush का इस्तेमाल करते हैं साथ में आप थोड़ा eraser चलाते हैं उसी तरीके से इसमें आप जहां आपको detail area को उभारने की जरुवत मैसूस होती हो वहाँ पे आप इस तरीके का चला सकते हैं तो यह आपका complete बन गया pencil sketch directly इतना काम करने से तो मीद करता हूँ आप सभी को pencil sketch का इस session बहुत पसंद आया होगा इसमें आप अपने अनुसार थोड़े बहुत और manipulations कर सकते हैं तो हो सकता है आपका और भी इससे अच्छा बने तो मेरी कोशिस थी कि मैं आपको similar sketch के आसपास ले के चलूँ तो यह लगबख हमारे sketch के आ हाली बेठे हैं तो आप अपने ही किसी near dear का sketch बनाके उसे तोफे में दे सकते हैं digitally उसको mail कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे हम किसी एक नए creative topic के साथ आज का यह session पसंद आता हो तो जितना जादा आप like कर सकते हैं like कीजिए share कीजिए और आपके comment आते रहने चाहिए thank you